Hello everyone, welcome to Manisha's Eggless Kitchen. आज हम बनाएंगे coriander pot noodles और इसकी पूरी recipe आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसको सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकॉन जरूर प्रेस करिएगा। Coriander pot noodles बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए वो हम देख लेते हैं। Oil, soya sauce, vinegar, honey, boiled noodles, parboiled vegetables जिसमें मैंने red bell pepper, yellow bell pepper, green capsicum, broccoli, baby corn, carrot और बीन्स लिया है। नमक, अदरक मिर्ची का पेस्ट, धनिया पत्ती, काली मिर्ची, दालचीनी, लौंग, लहसुन, कॉर्नफ्लावर और पानी। अब coriander pot noodles बनाने के लिए सबसे पहले हमारे को एक coriander सॉस बनाना होगा। उसके लिए हम एक बोल लेंगे, इसमें हम सब चीज़ें डाल देंगे एक एक करके। धनिया पत्ती, कॉर्नफ्लावर, garlic, काली मिर्ची, नमक, अदरक और मिर्च और half teaspoon soya sauce, one teaspoon vinegar और वन टीस्पून हम डालेंगे इसमें honey. ये सब चीज़ें हमने इसमें डाल दी है और इसमें हम एक कप पानी डालेंगे और इन सभी को मिक्सी में अच्छे से बारीक चटनी के जैसे पीस लेंगे। हम एक पॉट लेंगे और इसमें हम ऑयल डालेंगे वन टेबलस्पून। और जब ये ऑयल गर्म हो जाएगा थोड़ा तो हम इसमें अब ये लौंग और दालचीनी डालेंगे। थोड़ा सा ये रेड हो जाता है ताकि इसका फ्लेवर पूरा ऑयल में अच्छे से आ जाए। इसको दो मिनट सौटे करने के बाद ये जो हमने सॉस बनाया था मिक्सी में ग्राइंड करके ये पूरा डाल देंगे। इसको थोड़ा सा बॉईल होने तक चलाएंगे। जैसे जैसे सॉस बॉईल होगा ये थोड़ा अपने आप थिक होने होने लगेगा। अब आप देखिए इसका कंसिस्टेंसी थोड़ा थिक हो रहा है।
इसमें हम सब वेजिटेबल्स डाल देंगे और ये सारे noodles डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको दो मिनट कुक करना है जब तक ये पूरा ड्राई नहीं हो जाए, सॉस पूरा सब में अच्छे से मिल जाएगा। ये बहुत ही easy recipe और एकदम झटपट बनने वाला recipe है और ये बहुत डिफरेंट है नॉर्मल noodles से। आप ये सेम recipe से राइस भी बना सकते हैं। अभी हमारे noodles बन के रेडी हो गए हैं। अभी noodles मैंने एक बोल में खाली कर दिया है और ये खाने के लिए एकदम रेडी है।
अगर आप जैन noodles खाना चाहते हैं तो उसकी recipe मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है मैंने। और फिर अब नेक्स्ट फिर मिलेंगे नेक्स्ट फ्राइडे नई recipe के साथ।